नमो नमः बाला, सुस्वागतम भवतां पुनः अस्याम आभासीय कक्षायां। प्यारे बच्चों, आपका पुनः स्वागत है इस आभासी कक्षा में। आपने पिछली कक्षा में आठवीं पाठ के कुछ श्लोकों को पढ़ा था और उन श्लोकों में आपने देखा था कि हल्दी घाटी की विशेषताओं के बारे में कवि ने कितने मनोरम शब्दों के द्वारा उनकी व्याख्या की थी, उसका आपने आनंद लिया था, श्लोकों के पठन का भी आनंद लिया था और उसके अर्थों को भी जाना था। और प्यारे बच्चों, ज्ञान कब पूर्ण होता है? जब हम उसे व्यवहार में उतारते हैं। तो जब वीरता का पाठ पढ़ते हैं, जब प्रेरक प्रसंग पढ़ते हैं, तो हमारी उम्मीद होती है कि वह प्रेरणा जो है आपके अंदर समाहित हो जाए, आपके व्यवहार में आए। तो ठीक है, इस उम्मीद के साथ ही अब बढ़ते हैं और आगे के श्लोकों को समझने की कोशिश करते हैं। यह सीखने की जो क्रिया होती है निरंतर चलती रहनी चाहिए और हम लोग घर में रहें, विद्यालय में रहें, जहाँ भी रहें, यह सीखने की क्रिया करते रहें। तो सबसे पहले वाचन करते हैं श्लोक का और देखते हैं कवि क्या कहना चाहते हैं इसमें। नीलेन पक्ष निवहेन खमाः सन्तः, नीलेन पक्ष निवहेन खमाः सन्तः, चञ्च्वा फलानि विमलानि समञ्चयन्तः, श्रीराम नाम मधुरं मधुरं कुणन्तः, अद्यापि यत्र शुशुका विलसन्ति सन्तः। आहा, क्या प्यारा श्लोक है। देखते हैं इसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं अन्वय के माध्यम से। अत्र यत्र जहाँ पर, अद्यापि आज भी, नीलेन पक्ष निवहेन, नीलेन तो आप समझ ही रहे होंगे, नीले तृतीया है तो नीलेन हो गया, किससे? पक्ष निवहेन, पक्षानाम निवहेन, पक्षानाम समूहेन। अब नीले पंखों के समूह से, यानी कल्पना कीजिए कि बहुत सारे पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं और एक साथ उनके जो नीले पंख हैं वो आकाश में फैल रहे हैं, तो उससे, उस सौंदर्य से क्या हो रहा है? खम आहसंतः, खम क्या है? आकाशम। खम किसका पर्याय है? आकाश का। तो आकाश को आहसंतः यानी आकाश का जो की जो नीलाभ है, आकाश की जो नीली सुंदरता है, उसका जैसे उपहास सा कर रहे हो, उसका जैसे मजाक सा उड़ा रहे हो। अर्थात आकाश का सौंदर्य भी उन पक्षियों के नीले पंखों के सौंदर्य के सामने फीका पड़ गया था। और चंचुआ, चंचु के द्वारा, चोंच के द्वारा क्या? विमलानि फलानि समंचयन्तः। कीदृशानि फलानि? विमलानि, बिल्कुल विमल फल। जंगल में फल है, कोई तोड़ने वाला नहीं है, तो बहुत सुंदर फल, उसको समंचयन्तः। समंचयन्तः होता है शोभितम कुर्वन्तः, अब एक फल में जैसे तोते ने या किसी चिड़िया ने चोंच मारी है तो वह भी, वहाँ भी सौंदर्य दिखाई देता है कवि को। तो कहते हैं अपनी चोंच से विमल फल को सुंदर बनाते हुए, अपनी चोंच मारते हुए, और साथ ही श्री राम नाम मधुरम मधुरम क्वनंतः। क्वनंतः का अर्थ होता है निगदंतः, वदंतः, बोलता हुआ। तो क्या बोलता हुआ? श्री राम का नाम। और कैसे स्वर में? मधुरम मधुरम कुणंतः, बहुत मीठी आवाज में बोलते हुए संतः सज्जन शुशुकाः विलसंती, बहुत ही सज्जन शुक यानी तोते, उसमें सुविशेषण लग गया तो और भी सुंदर तोते विलसंती निवास करते हैं। अर्थात हल्दीघाटी के भूमि का सौंदर्य बताते हुए कवि ने कहा है कि इस भूमि पर इतने अच्छे पक्षी आकाश में जब उड़ते हैं, नीले पंखों वाले पक्षी, तो लगता है जैसे आकाश का जो नीलापन है उसको भी मात दे रहे हों। और फल को जब तोता खाता है तो उसकी जो चोंच की जो चोंच का जो चोंच मारने की जो स्थिति होती है उसमें भी सौंदर्य दिखाई देता है कवि को। और कहते हैं कि वे तोते राम नाम का मधुर गीत गाते हैं। ऐसे बहुत सारे तोते वहाँ पर रहते हैं। तो चलते हैं अगले श्लोक की ओर और देखते हैं कवि क्या कहना चाहते हैं अगले श्लोक में। तो कहते हैं कवि, अत्र प्रताप नृपतेः, अत्र प्रताप नृपतेः प्रकट प्रतापा एकापि हंत शतधा भवदस्र धारा युद्धेधिकोशमपि शत्रुवधे क्रमेण ज्योत्स्ना तमः सहचरी चपलेति चित्र। तो देखते हैं अन्वय से इसके अर्थ को जानने की कोशिश करते हैं। हंत, हाय। हंत क्या है? हाय। जब कोई अफसोस करते हैं तो उसके लिए हंत शब्द का संस्कृत में प्रयोग किया जाता है। अत्र यहाँ पर युद्धे, युद्ध भूमि में प्रताप नृपति, नृपति होता है राजा, तो महाराणा प्रताप की बात हो रही है यहाँ पर। प्रताप नामक राजा की अधिकोशम अपि, अधिकोशम क्या होता है? अधिकोशम होता है कोशी इति अधिकोशम। अधिकोशम का अर्थ है म्यान, तलवार कहाँ जहाँ रखी जाती है उसको कोश कहते हैं। तो प्रताप नामक राजा के म्यान में स्थिता, वहां पर स्थित एका अपि एक भी प्रकट प्रतापा। अब प्रकट प्रतापा क्या है इसको देख लेते हैं। प्रकटः स्फुटः प्रतापः पराक्रम यस्याः सा, यानी जिसका प्रकट हो गया है पराक्रम, स्फुट हो गया है, बाहर आ गया है, ऐसा अस्त्रधारा। अस्त्रधारा क्या है? अस्त्रस्य धारा। अस्त्र होता है तलवार। तलवार की जो धारा है वह क्या है? शत्रु वधे। किस समय? शत्रुओं के वध में, शत्रुओं का जब हम वध करते थे तब क्रमेण, तो क्रम से कैसे लगता था? जैसे ज्योत्स्ना इव। अब चांदनी की कल्पना कीजिए, चांदनी के समान शतधा अवधत, सौ टुकड़ों में बट गई। अब जैसे बहुत तेजी से तलवार चलाते थे और उस तलवार की जो कौंध थी, उसकी जो चमक थी, चांदनी के समान कई टुकड़ों में बट करके आती थी। अब कहते हैं, कवि कहते हैं कि चपला जो होती है, विद्युत जो होती है, बिजली जो आकाशीय बिजली होती है, तमः सहचरी इति चित्रम। अब बिजली कब, जैसे अंधेरे में ही तो बिजली की कौंध होती है, तो अंधेरे की सहचरी होती है, यह कवि की कल्पना है। तो इसी तरह प्रताप, महाराणा प्रताप के म्यान से जो निकली तलवार थी वह अपना पराक्रम दिखाती थी और वह शत्रुओं के वध के समय जैसे चांदनी चमकती है आकाश में, वैसे ही सौ टुकड़ों में हो जाया करती थी। यह श्लोक का भाव है। अर्थात यहाँ पर महाराणा प्रताप के तलवार की जो विशेषता है वह कवि ने बतलाई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला श्लोक देखते हैं। यहाँ पर भी कवि ने हल्दीघाटी की ही विशेषता बतलाई है। अब कैसे बतलाई है जरा देखते हैं कवि के शब्दों में ही। सहसास्थली, सहसास्थली चकित चेतक चंक्रमाणाम, सहसास्थली कुटिल कुंत पराक्रमाणाम, सहसास्थली प्रियतमाप्य सुतोमराणाम, सहसास्थली भयकरी नरपामराणाम। यह श्लोक जो है, श्लोक के शब्दों का सौंदर्य भी अद्भुत है। तो कवि इसके लिए बहुत ही बधाई के पात्र हैं। और आगे बढ़ते हैं, इसका अर्थ भी जान लेते हैं और अन्वय देख लेते हैं। अन्वय के माध्यम से इसके अर्थ को भी जानने की कोशिश करेंगे। यह स्थली, स्थली तो आप जानते ही होंगे, स्थल का स्त्रीलिंग हो गया स्थली। यह स्थल, यह कौन सा स्थल है? हल्दीघाटी का स्थल है। तो कहते हैं सा ऐसा, वह यह, ऐसा स्त्रीलिंग रूप है, ऐसा ऐसा होता है, वह यह किसका है यह विशेषण? स्थली का। चकित चेतक चंक्रमाणाम स्थली। अब चकित क्या, चकित तो आप हिंदी में भी सुनते होंगे, चकित क्या है? आश्चर्यचकित, यानी बहुत चक्का हुआ सा। चेतक चंक्रमाणाम, चकितस्य चेतकस्य चंक्रमाणाम स्थली। चंक्रमाणाम किं भवति? पदक्षेपानाम। पदक्षेप क्या होता है? पैरों की जो आवाज होती है। तो घोड़ों के पैरों की आवाज को हम क्या कहते हैं हिंदी में? टाप कहते हैं। तो कहते हैं कवि कि वह जो, यह जो स्थली है वह चकित, आश्चर्यचकित चेतक के पैरों की जो आवाज़ है, घोड़े के पैरों की जो टाप है, उसकी स्थली है, उसकी यह भूमि है। और फिर कहते हैं कवि, सा एषा। और यह जो स्थली है कैसी है? कुटिल कुंत पराक्रमाणाम। कुटिल का अर्थ होता है टेढ़ा, वक्र। कुटिल किम भवति? वक्र। और कुंत होता है भाला। तो कुटिलाः वक्राः कुंताः भल्लाः तेषां पराक्रमाणाम। टेढ़े हुए भाले के पराक्रमों की भी यह भूमि है। सिर्फ़ चेतक के टाप की आवाज़ की स्थली नहीं है, यह टेढ़े भाले के पराक्रम की भी स्थली है। और साथ ही सा एषा, और यह जो है अमराना। अमर कहते हैं ईश्वर को। अमर कौन होता है? हम आप तो हो नहीं सकते, मनुष्य तो हो नहीं सकता है, इस मर्त्य भूमि में आया हुआ कोई प्राणी तो हो नहीं सकता है। तो अमर होता है ईश्वर। भगवान के बारे में हम कहते हैं वो अमर होते हैं। तो सा एषा, वह जो क्या है, अमराणाम ईश्वरानाम देवानाम आसुतः अपि प्रियतमा। अब असु का अर्थ होता है प्राण, असुतः का अर्थ क्या हो गया? प्राणेभ्यः, प्राणेभ्यः अपि प्रियतमा। भगवान को, देवताओं को भी यह प्राणों से प्रियतम स्थल है। प्रियतम, जब तम लग जाता है तो इसका मतलब सबसे अधिक हो जाता है, तो प्रियतम स्थल है। और लेकिन ये तो तीन तो आपको पॉजिटिव चीजें, सकारात्मक चीजें आपको दिखाई दी, और एक नेगेटिव भी है, वो क्या है? सा एषा, वह यह जो है, नर पामरानाम, नरेशु पामरानाम, नर दुष्टानाम, जो मनुष्यों में दुष्ट हैं उनके लिए बहुत अच्छी नहीं है। उनके लिए कैसी है? भयकरी, भयम करोति इति भयंकरी, भय करने वाली, भय देने वाली स्थली है। यानी दुष्ट व्यक्ति यहाँ नहीं आ सकते हैं। तो बच्चों, आपने देखा है कि इसमें कवि ने चेतक के टाप की भी वर्णना की है और महाराणा प्रताप के टेढ़े भालों के पराक्रम की भी बात की है। ईश्वर को भी यह भूमि प्रिय है, इसकी भी बात की है। साथ ही साथ एक चेतावनी भी दी है कि यह जो नरपामर हैं, जो दुष्ट व्यक्ति हैं, उनके लिए भय देने वाली भी स्थली है। तो बच्चों, आते हैं और अगले श्लोक को देखते हैं और देखते हैं इसमें कवि क्या कहना चाहते हैं। वीक्ष प्रभा हसित चारु पुरंदराणाम संगम सनृत्य ममलम शिखि सुंदराणाम। वीक्ष प्रभा हसित चारु पुरंदराणाम संगम सनृत्य ममलम शिखि सुंदराणाम संभाषते वरभुवः सुषमात्युदारः हर्षांकितो हरित हीरक कंठार। तो इस शब्द के सौंदर्य को समझने के बाद, अनुभव करने के बाद बढ़ते हैं और अन्वय के माध्यम से इसके अर्थ को जानने की कोशिश करेंगे। सह वर भुवः, वर भुवः क्या, वर क्या होता है? श्रेष्ठ। वर भुवः श्रेष्ठ भूमि है और कैसा है? सुषमात्युदारः।
सुषमया, सुषमा क्या होती है? शोभा। सुषमया अत्युदारः, अति उदारः, उदारः अत्र अस्ति आकर्षकः। यह जो श्रेष्ठ भूमि है इसकी सुषमा अत्यधिक आकर्षक है, बहुत सुंदर है। एक तो सुषमा का ही अर्थ सौंदर्य हो गया, और वह कैसा? बिल्कुल ही अत्युदार यानी बहुत ही आकर्षक। अब कहते हैं कवि कि हर्षांकितः, हर्षांकितः क्या हुआ? हर्षेन अंकितः, हर्ष से अंकित। हर्ष क्या है? आनंद। आनंद से अंकित क्या होगा? अर्थात प्रकाश युक्त होगा, बहुत ही प्रकाश से भरा हुआ। और, और उपमा देखिए यहाँ पर, हरित हीरक कंठहारः, जैसे हरे हीरों से युक्त कंठहार हो। हरित हीरक युक्त कंठहार। अब कंठहार की कल्पना कीजिए, गले के हार की कल्पना कीजिए, और उस गले के हार की खूबसूरती क्या है? उसमें हरा हरा हीरा जड़ा हुआ है, तो क्या सौंदर्य हो सकता है? प्राकृतिक सुषमा की तुलना की है यहाँ पर। तो कहते हैं अत्यधिक उदार सुषमा है, अत्यधिक आकर्षक उसका सौंदर्य है, और अत्यधिक हर्ष से अंकित है, अत्यधिक, अत्यधिक प्रकाशमय है, और हरे हीरों से युक्त कंठहार के समान जिसकी प्रभा है, जिसकी चमक है, ऐसा। अब ऐसी जो प्रभा है वो क्या कहते हैं? हसित चारु पुरंदरा नाम, जैसे उस हरे हीरों की प्रभा से प्रभावी हसिता। हम हंसी कब उड़ाते हैं किसी को? जब हमें लगता है ये थोड़ा सा कम है, कुछ उपहास सा करते हैं, तो ये कहते हैं कि चारु पुरंदरा नाम, सुंदर पुरंदर यानी इंद्र की जो शोभा है, पुरंदर का अर्थ होता है इंद्र और चारु का अर्थ होता है सुंदर। तो इंद्र का जो सुंदर, इंद्र की जो सुंदर शोभा है उसका जैसे उपहास कर रहे हों। और उपहास कौन करता है? हरे हीरों से भरा हुआ कंठहार। और शिखि सुंदरानाम, शिखि का अर्थ होता है मयूर, और सुंदर मयूरों के अमलम संगम नृत्यम वीक्ष्य, अमल यानी निर्मल, जिसमें कोई दोष नहीं हो, ऐसा संगम नृत्यम अर्थात सामूहिक नृत्य को देख करके, वीक्ष्य इति पदस्य अर्थः भवति दृष्ट्वा, देख करके, संभाषते बोल सा रहा है, अर्थात स्वर्ग की जो सुषमा है, इंद्र की जो सुषमा है, वह भी यह जो मयूरों के जो नृत्य हैं, मयूरों का जो सामूहिक नृत्य है, वह नृत्य इंद्र की सुषमा को मात दे रहा है। यह इस श्लोक का सार है। तो प्यारे बच्चों, मुझे लगता है कि आपने इन श्लोकों के जो सौंदर्य है उसका भी अनुभव किया होगा, उसकी जो पठन शैली है उस पर ध्यान दिया होगा और उसके अर्थों को समझने की कोशिश की होगी।
थोड़ा सा ध्यान दे लेते हैं, थोड़ी दृष्टि डाल लेते हैं इसके व्याकरण बिंदुओं पर। बहुत छोटे छोटे से बिंदु हैं जिनको अगर आप समझ लेंगे तो आपके लिए संस्कृत भाषा समझनी आसान हो जाएगी। प्यारे बच्चों, आप जानते तो हैं ही कि व्याकरण किसी भी भाषा का आधार होता है। जैसे बिना नींव के मकान नहीं होता, वैसे ही बिना व्याकरण के ज्ञान के कोई भाषा बहुत अच्छी तरह से सीखी नहीं जा सकती है। बहुत छोटे छोटे से व्याकरण के अंश हैं जिन पर थोड़ी सी दृष्टि डाल लेते हैं। तो संधि देखते हैं इसमें कौन कौन सा है। तो इसमें अद्यापि शब्द आया है। बहुत आसान संधि है, अद्य जमा अपि हो गया अद्यापि। अब विशेषण विशेष्य की भी बात हम करते ही हैं, तो देख लीजिए नीलेन और पक्ष निवहेन। नीलेन हो गया विशेषण और पक्ष निवहेन हो गया विशेष्य। आहसंतः हसंतः में क्षत्रिय प्रत्यय है, इसी तरह संचयंतः में क्षत्रिय प्रत्यय है, इसी तरह क्वणंतः में क्षत्रिय प्रत्यय है। और संतः कौन? शुशुका, यहाँ पर विशेषण विशेष्य हो गए। अगले श्लोक में देख लेते हैं कि क्या है उसमें। यहाँ पर एका जमा अपि एकापि हुआ है, सतधा जमा अभवत हो गया शतधा भवत, और युद्धे जमा अधिकोशम हो गया युद्धेधिकोशम, और उसके बाद संयोग हुआ है अपि अधिकोशम जमा अपि अधिकोशमपि। और शत्रुवधे में हम देख लेते हैं समास है शत्रुणाम वधे शत्रुवधे, और उसके बाद है एक समास और है जहाँ पर अस्त्र धारा है, अस्त्रस्य धारा अस्त्र धारा हो गया। युद्धे जमा अधिकोशम हमने देख ही लिया। अगले श्लोक पर चलते हैं और देखते हैं वहां पर कौन सा आया है। तो चेतक चंक्रमाणाम चकितानाम चेतकानाम चंक्रमाणाम हो गया, चकित चेतक चंक्रमाणाम। इसी तरह कुटिलस्य कुंतस्य पराक्रमाणाम कुटिल कुंत पराक्रमाणाम हो गया। और अमराणाम प्रियतमा जमा अपि प्रियतमापि, प्रियतमापि जमा असुतः प्रियतमाप्यसुतः, प्रियतमाप्यसुतः जमा अमराणाम प्रियतमाप्यसुतोमराणाम हो गया। और नर पामराणाम में समास हो गया, नरेशु पामराणाम नर पामराणाम। और अंतिम श्लोक पर आते हैं और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि समास कौन सा है। अब हर्षेण अंकितः क्या हो गया? हर्षांकितः। हरित हीरक कंठहार क्या हो गया? हरितेन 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 हीरकेन युक्तः कंठहारः, हरित हीरक कंठहार हो गया। सुषमया अत्युदार सुषमात्युदार हो गया। अब सुषमात्युदार में बच्चों सुषमा जमा अति जमा उदार संधि भी हो जाएगी और समास भी आपने देख लिया। और इसी तरह कई सारे विशेषण और विशेष्य हैं। इन छोटी छोटी चीज़ों का बच्चों अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके लिए यह भाषा बिल्कुल आसान हो जाएगी, उतनी ही आसान जितनी आपकी स्थानीय भाषा है अथवा जितनी आपके लिए हिंदी है।
तो आगे हम अधिगम पर बात करते हैं कि आपने क्या सीखा, तो आपने कितनी कोशिश की। आइए थोड़ी सी जांच लेते हैं आपके अवबोध को। आपका कितना अधिगम हुआ, आपका लर्निंग आउटकम कैसा रहा, इस पर बात करनी ज़रूरी होती है। साक्षात अगर कक्षा में नहीं है तो क्या हुआ, सेल्फ असेसमेंट तो कर ही सकते हैं, स्वतः मूल्यांकन तो कर ही सकते हैं। तो आप कब समझिएगा कि आपने इस पाठ को समझ लिया? यह मैं आपके लिए कुछ आधार बिंदु दे रही हूँ, जिसका अगर आप ध्यान देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने इतना किया और मुझसे इतना रह गया, मुझे और कुछ करना है। तो अगर आप श्लोकों को उचित आरोह और अवरोह पूर्वक पढ़ सकते हैं, अर्थात कहाँ ऊपर जाना चाहिए, कहाँ नीचे जाना चाहिए, इस प्रकार से आप पढ़ सकते हैं, तो आपने श्लोक पढ़ना सीख लिया। आप श्लोकों का अन्वय कर सकते हैं, श्लोकों के अन्वय के माध्यम से उसका अर्थ लगा सकते हैं, तो यह भी एक आपकी उपलब्धि हुई, यह भी आपका एक आउटकम हुआ। और अगर आपने श्लोकों में जो भी क्लिष्ट पद, और क्लिष्ट पद की बात मैंने पहले कही आपको, क्लिष्ट कोई पद होता नहीं है, यानी जो अपरिचित पद हैं उनके अर्थों को अब समझ लिया और अपनी भाषा में उसका, उसे आप बोल पाए या उसे आप लिख पाए तो भी आपका एक ही आउटकम हुआ। और श्लोक पर आधारित प्रश्न अगर आपसे पूछे जाएं और उसका उत्तर आप बोल सकें और लिख सकें तो यह भी आपका एक आउटकम होता है। बीच-बीच में जो व्याकरण बिंदु आए हैं उनको भी अगर आपने समझ लिया, यानी संधि पदों का विच्छेद कर पाए या समस्त पदों का विग्रह कर पाए, तो आपका यह भी एक आउटकम होता है, यह भी एक अधिगम होता है। तो प्यारे बच्चों, ये निकष हैं आपके लिए, ये कसौटी हैं आपके लिए, जिनके आधार पर आप अपने अवबोध की, आप अपनी समझ की जांच करेंगे और देखेंगे कि मेरा अधिगम कितना हुआ। तो मुझे उम्मीद है कि ईमानदारी से आप अपने अधिगम की जांच करेंगे। और आज की यह कक्षा यहीं पर संपूर्ण होती है। प्यारे बच्चों, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे और स्वाध्याय में लगे रहेंगे, यही हमारी शुभकामना है। और इसी के साथ ये कक्षा समाप्त होती है। नमो नमः।